नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों आज आप लोगों के लिए एक 25 फीट बाई 40 फीट का Indian House Plan लेके आए हैं। जी हाँ दोस्तों, टू बी एच के का House Plan रहेगा। यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं हर एक जगह का डायमेंशन दिया हुआ है। क्यों मैं डायमेंशन दिया हूँ? क्योंकि मुझे कम टाइम मिले डायमेंशन बताने में एंड ज़्यादा टाइम मिले आप लोगों को टेक्निकल बातें बताने में। यहाँ पे मैं COLUMN positions, WALL SIZE, building costing हर एक चीज़ बारीकी से बताऊंगा। इलेक्ट्रिक प्लम्बिंग कहाँ कहाँ पे होने वाला है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को जरूर एंड तक देखें, कुछ ना कुछ नॉलेज आपको मिलता रहेगा। एंड ये जो प्लान है आप अपने प्लॉट पे इम्प्लीमेंट, इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। एंड अगर आप अपने हिसाब से प्लान बनाना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हर एक चीज़ का लिंक प्रोवाइड किया गया है। नाउ हम लोग स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोग एक छोटा सा गैरेज प्रोवाइड किए हैं। 11 फीट 6 इंची बाई 12 फीट 6 इंची का ये गैरेज रहेगा। एक फोर व्हीलर आप पार्क कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग जो मेन एंट्री रहेगा कुछ इस तरीके का, यहाँ से हम लोग ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल को हाई करके इसके बाद हम लोग एक प्रोवाइड किया है डोर। यहाँ पे 3 फीट का डोर दिया जाएगा। डोर से इंटर करते ही आपको ड्राइंग एरिया मिल रहा है 12 फीट 6 इंची बाई 12 फीट का। इसी के साथ ही आपको एल शेप में एक स्टीयर मिल रहा है। स्टीयर हम लोग थोड़ा छोटा रखे हैं तो 3 फीट का हम लोग यहाँ पे स्टीयर का लेंथ रखे हैं। एल शेप में हम लोग इसको प्रोवाइड किए हैं। यहाँ से हम लोग अप करेंगे, देन यहाँ से अप करके फर्स्ट फ्लोर में पहुँचेंगे। ये जो ड्राइंग कम डाइनिंग एरिया है, यहाँ पे हम लोग एक विंडो प्रोवाइड किया है 5 फीट का, ताकि प्रॉपर वेंटिलेशन ड्राइंग एरिया में आता रहे। आपका जो गेस्ट आएगा उनके लिए जो टॉयलेट प्रोवाइड किया जाएगा वो 6 फीट बाई 6 फीट का प्रोवाइड किया गया है प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ। एंड यहाँ पे एक डोर दिया गया है 2.5 फीट का। नाउ हम लोग ड्राइंग एरिया से लॉबी एरिया में आ जाते हैं। ये जो डोर दिया गया है 3 फीट का डोर है। 3 फीट का डोर से हम लोग लॉबी एरिया में आएंगे। 10 फीट बाई 12 फीट का ये लॉबी एरिया है। ओके, बिग साइज का ही है, कोई दिक्कत नहीं होगा। लॉबी एरिया में एक किचन प्रोवाइड किया है 7 फीट बाई साढ़े सात फीट का, 7 फीट बाई 7 फीट 6 इंची का। किचन में आने के लिए आपको जो डोर प्रोवाइड किया गया है ये रहेगा 3 फीट का। एंड विंडो प्रोवाइड किया गया है, ये भी सेम, अ, साढ़े तीन फीट का ये प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे छोटा सा एक पैसेज बन रहा था तो यहाँ पे हम लोग एक बेसिन, हैंड बेसिन प्रोवाइड किया है ताकि प्रॉपर यहाँ पे आप, अ, हाथ धो के अपना सब कुछ कर सकते हैं। तो क्योंकि टॉयलेट थोड़ा छोटा है तो हैंड बेसिन हम लोग बाहर ही प्रोवाइड कर दिए हैं। यहाँ पे एक वेंटिलेशन दिया गया है। नाउ हम लोग फर्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे और एक कॉमन टॉयलेट प्रोवाइड किया गया है 6 फीट बाई साढ़े पाँच फीट का, प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ डोर दिया गया है 2.5 फीट का। फर्स्ट बेडरूम देख लेते हैं हम लोग।
ये जो बेडरूम है 11 फीट बाई 14 फीट का है, प्रॉपर डोर के साथ एंड वेंटिलेशन 5 फीट का प्रोवाइड किया गया है। ओके, नाउ सेकेंड बेडरूम में आ जाता है 12 फीट 6 इंची बाई 14 फीट का ये बेडरूम रहेगा। प्रॉपर वेंटिलेशन 5 फीट प्रोवाइड किया गया है, बेडरूम भी बढ़िया साइज का प्रोवाइड किया गया है। नाउ सारा डिस्कशन तो हो गया छोटा, ये तो हो गया छोटा मोटा डिस्कशन। अभी हम लोग थोड़ा टेक्निकल बातें करेंगे। COLUMN पोजीशंस पहले आप लोगों को बताऊंगा। देखिए COLUMN पोजीशंस लगभग कुछ इस तरीके का होने वाला है। सॉरी यहाँ पे मत देते हैं, कुछ इस तरीके का। तो यहाँ पे हम लोग अप्रॉक्स 12 पीस COLUMN प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, 12 पीस COLUMN प्रोवाइड करेंगे। तो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ COLUMN 12 पीस। COLUMN साइज जो रहेगा 10 इंची बाई 12 इंची का कर देते हैं column size. Okay, wall size कितना रहेगा, WALL SIZE भी मैं आप लोगों को मेंशन कर देता हूँ। WALL SIZE रहेगा यहाँ पे 6 इंची। जितना सारा आउटर इनर जितना सारा वॉल देख रहा है ये 6 इंची का ही रहेगा। ओके, नाउ अभी हम लोग इलेक्ट्रिक प्लम्बिंग देख लेते हैं कि कितना आने वाला है। बिल्डिंग कॉस्टिंग में आप लोगों को बताऊंगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगा इलेक्ट्रिक प्लम्बिंग का। देखिए फर्स्ट हम लोग यहाँ पे प्लम्बिंग का देख लेते हैं। तो प्लम्बिंग कहाँ कहाँ पे होने वाला है, कई थॉट आप देख लीजिए, मन में ही आप सोच लीजिए कि प्लम्बिंग कहाँ कहाँ पे होने वाला है। किचन में तो एक पानी का पॉइंट चाहिए, तो किचन में हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, क्योंकि किचन कैबिनेट अगर यहाँ पे देंगे तो पानी का पॉइंट, सिंक का पॉइंट यहाँ पे देंगे। एंड यहाँ पे एक पॉइंट चाहिए तो यहाँ से भी बाहर निकाल देंगे हम, कुछ इस तरीके का हो गया। टॉयलेट में चाहिए, कोमोड अगर यहाँ पे बिठाएंगे तो कोमोड के बैक साइड में एक चाहिए एंड ये वाला साइड में एक चाहिए ताकि हैंड शावर जो रहता है उसके लिए। एंड एक चाहिए आपको शावर के लिए एंड गीजर के लिए भी एक पॉइंट चाहिए। तो सारे पॉइंट को हम लोग ऐसे करके बाहर निकाल देंगे, ठीक है ना। ये जो पॉइंट है ऐसे करके कनेक्ट होके फिर बाहर निकल जाएगा। सेम एज इट इज़ यहाँ पे कोमोड रहेगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक पॉइंट चाहिए गीज़र के लिए, यहाँ पे चाहिए शावर के लिए, यहाँ पे चाहिए। एकदम इजी है, कोई टेंशन ही नहीं है, एकदम इजी वाला बात है, कोई इशू नहीं है इसमें। देखिए कुछ इस तरीके का स्टीयर हम लोग के पास यहाँ पे है, तो हम लोग वाटर टैंक रखेंगे इसी पोजीशन पे ताकि इजी रहेगा हम लोगों को, ठीक है ना। तो वाटर पॉइंट सारे को एक साथ कनेक्ट करके हम लोगों के पास जो टैंक बच रहा है तो इस कनेक्शन से हम लोग ऊपर चले जाएंगे। एंड इधर से हम लोग इधर से भी ऊपर जा सकते हैं, यहाँ पूरा घूम के इधर इसके साथ कनेक्ट होके फिर ऊपर जा सकते हैं। ये आपके ऊपर है एंड आपका जो प्लम्बर है उनके ऊपर है। ओके, नाउ हम लोग इलेक्ट्रिक के लिए बात करेंगे, इलेक्ट्रिक कैसा हो सकता है। देखिए हम लोग इलेक्ट्रिक पॉइंट यहाँ पे गैरेज में एक इलेक्ट्रिक पॉइंट दे सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे हम लोग के पास एक फैन रहेगा एंड यहाँ पे एक ट्यूबलाइट हम लोग प्रोवाइड करेंगे, तो सारे के साथ कनेक्टेड रहेगा ये कुछ इस तरीके का।
इसी सॉकेट के साथ। एंड मेन जो ड्राइंग एरिया है, ड्राइंग एरिया में घुसते ही आपको एक लेफ्ट हैंड साइड में स्विच एंड सॉकेट मिलेगा एंड यहाँ पे एक फैन मिलेगा आपको एंड लाइट प्रोवाइड करेंगे यहाँ पे, सारे के साथ कनेक्टेड कर देंगे हम लोग कुछ इस तरीके का, ठीक है। टॉयलेट के लिए बाहर में ही हम लोग स्विच एंड सॉकेट प्रोवाइड करते हैं। एक गीज़र के लिए पॉइंट चाहिए टॉयलेट में, एक गीज़र के लिए पॉइंट चाहिए। तो गीज़र हम लोग कहाँ पे कनेक्ट किए थे, यहाँ पे शायद किए थे, तो यहाँ पे एक पॉइंट दे देते हैं एंड यहाँ पे एक लाइट प्रोवाइड करते हैं। तो सारे का कनेक्शन कुछ इस तरीके का रहेगा। एंड यहाँ पे अगर आप एक फ़ैन, छोटा सा फ़ैन एग्जॉस्ट के लिए कर सकते हैं तो यहाँ पे कनेक्शन रहेगा, ठीक है। किचन के लिए देख लेते हैं, किचन का पॉइंट अंदर ही कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। है यहाँ पे एक चिमनी का पॉइंट चाहिए किचन में एंड यहाँ पे एक लाइट चाहिए, तो इसका दोनों का कनेक्शन कुछ इस तरीके का हो जाएगा, एकदम सिंपल है। बेडरूम फर्स्ट मैं एक ये एक बेडरूम का दिखा लेता हूँ, मेरा ये शायद पेन का इंक ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो ये जो सिंक है, सॉरी यहाँ पे सॉकेट रहेगा, यहाँ पे हम लोग एक फ़ैन प्रोवाइड करेंगे, ठीक है ना। एंड यहाँ पे एक रॉड लाइट प्रोवाइड करेंगे हम लोग एंड यहाँ पे एक छोटा सा एलईडी बल्ब प्रोवाइड करेंगे। तो सारे के साथ कनेक्टेड रहेगा ये, ठीक है। सारे, सॉरी मैं थोड़ा चेंज कर लेता हूँ मेरा ये पेन, ये देखिए कुछ इस तरीके का हम लोग यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। ओके, यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करेंगे एक बेड स्विच, बेड स्विच के साथ एक फ़ैन कनेक्ट कर देते हैं एंड बेड स्विच के साथ ये छोटा वाला लाइट कनेक्ट कर देते हैं। Okay friends, and next bedroom, bedroom तो सेम ही रहेगा, कोई चेंजेस नहीं आएगा। एंड लॉबी में एक कनेक्ट रहेगा फ़ैन के साथ, लॉबी में एक सॉकेट एंड स्विच रहेगा क्योंकि यहाँ पे आपको एक फ़ैन चाहिए, ठीक है। एंड लॉबी में प्रॉपर लाइट भी चाहिए आपको, यहाँ पे भी एक लाइट चाहिए। सारे का कनेक्शन आप इसी से कर लेंगे, ठीक है। ये जो स्विच एंड सॉकेट दिया सारे का कनेक्शन इसी से कर लेंगे। तो ये प्लान आपको कैसा लगा आप मुझे ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिए एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। एंड बिल्डिंग जो कॉस्टिंग आएगा इसका लगभग लगभग 12.5 लैक्स खर्चा आ सकता है क्योंकि ये 1000 स्क्वायर फीट का प्लॉट है, ठीक है। अगर प्लान पसंद आया फ्रेंड के साथ जरूर शेयर कीजिए। आज के लिए इतना ही friends, thank you very much. जय हिंद, वंदे मातरम।